असंस्तुत शरानेश्चा प्यंगिकारो हियार्त तर्किकं सुग्रहनम अग्राहियस्य गुरुहितरस्याप्यु पेक्षणम कस्य चन संकल्पस्य जटित्यईव समुद्भवह बावोनमेशो विवर्तोवा भावानाम समयोचितह चीर रूढ मनो भावस्यापी द्राक परिव परतनम उल्कापिंड सद्रुक्षाभा रुत तंत्री जंकृतिक्षमा क्षबा अल्पाक्षराल्प पात्रापी कथा लगवी मही यते तो मित्रो आजे पंदर एक्सो पंदर्थी ओगणिस कारिकामा अभिराज राजिंदर मेश्रे कया कया मापदंडो बताया ए स्लाइड पर आप जोई शक्षो लगू कधामा कथा अती विश्त्रूत नथी होती एमने एक साल सूपमा आपी छे के वीजडीना चमकार अनी जेम एकाद क्षण पकड़ी लएने कथा कार मुख्य पात्रनी केंद्रिय सम्वेद ना व्यक्त करी दे छे कथा एकज पात्रनी होई छे एना आरम बंतनु केंद्र बिंदु एज पात्र होई छे वर्षो थी चालती प्रणाली काके परंपरानों एका एक विच्छेद एमा दर्शावायो होई छे नूतन अपरीचित प्रणाली नो अकल्पे रिते स्विकार दर्शावायो छे नूतन मुल्य के प्रथानों अंग धिकार पन थयो लो देखाए अने वर्षो थी स्विक्रुत विशय वस्तुनी उपेक्षापन आ लगू कथा मा थाई शके आ लगू कथा नू पात्र पोताना द्रण संकल्पने अचानक प्रगठ पन करे परिस्थितिने अनुरूप भावनमेश अथवा संकुल सम्वेद न वच्चे ना आघात प्रत्या घात नू आलेखन पन तेमा होई द्रण मान्यता के भावो मा विजडी वेगे परिवर्तन आवतु होई एवू आलेखन पन जुवा मने अने उलका पात जेवू आ लगू कथा नू स्वरूप रदै तंत्र ने भावक ना चेता तंत्र ने जं कुरूत करी देवानों सामर्थे धरावे छे अल्पशब्दों अल्पपात्रों लगू आकार धरावती लगू कथा प्रसंसनिया गद्य स्वरूप छे तो मित्रों आ थै आधोनिक संस्कुरूत लगू कथा ना स्वरूप ना मापदन्डों अंगे नी बात अने हवे आधो संस्क्रूत लग्व कथानों विकास अने निपरंपरा एके विरीते आगड़ चाली ए विश्य आपणे जोई ए ओगणिस्मी सदीना उत्रार्ध मा जुदि जुदि भाषावनी वारतावना संस्कृत अनुवाद शरू थया ए शरू करया श्री अपपा सास्त्री राशी वाड़े करे संस्कृत चंदरीका मा अरेभ्यन नैट्षनी कथावना अनुवाद रुपांतरों द्वारा करया एमने पोते पन भारतिय परिवेश मा परिवेश धरावती वारताव पन लखी और इते संस्कृत लगुक थाना नुटन प्रकार स्वरूपनों सुत्रपात अपपा सास्त्री जिये करयो ए पचिना युग मा आक्षेत्रे सवती मोटु नाम आवे छे भट्ट नमथूरा नाथ सास संस्कृत रतनाकर सामाइकना संपादक्तरी केमने विविद भावात्मक भूमिकाओ धरावती अने अनेक लगुक थाओ प्रकाशेत करी ए आधुनिक संस्कृत कथाना प्रस्तार विकास माटे बहु महत्वनु बिंदु साबित थे बटजी ए विशयवस्तु परिवेश अन विदंबना बेद अशक मां बटजी ए जे कथाओ आपी एमा नारी जीवन नी विदंबनाओने अमने मुखरित करी बटजी ए आईतिहासिक, राजनाइतिक, सामाजीक, हास्यात्मक, मनोवईग्नानिक, प्रणाई संबंदी औने प्रतिकात्मक एम अनेक विशयो पर लगू कथाओ रची, अमित्रों टूंक मां कहिए तो भट्ट मतुरानाथ सास्त्री जीए कथामा शैलीना नवा परिमानों अने कथावस्तुना वैविद्यनों अभूत्पुरो विक्रम सिद्ध कर्यों चे आ संस्कुर्ट सामाईको मां प्रादेशिक भाषा नी कथावना अनुवादो पन प्रकाशित थता रहा बंगाल नी संस्कुर्ट साहित्य परिशद पत्रिकामा फार्सी भाषा नी कथावना अनुवादो छपाया रागवन युग मां टोल्स्टोई नी वार्ताओना संस्कृत अनुवाद थाया, विश्वी सदीने शरुवातना 30 वर्षो मां वार्ताओनी संस्कृत भाषा जे तमे जुओ, तो ये व्याकरन शुद्ध अने लालित्य पून बनती गई, एना आधुनिक परिवेश, जीवन अनुरूप नवा शब्दार्थना रुपांतरो प्रवेश्य, एनी आपड़े वाद करिये, तो टेबल माटे संस्कृत मा लगू कथा कारे शब्द मुक्यो त्रीवली, साइकल माटे एमने शब्द मुक्यो द्वी चक्रिका, चेर माटे आसंदी, तो वड़ी स्पेक्टेक संस्कृत माटे उपनेत्रम, आवा विद्यारत मित्रो आवा नवा नवा जे आधुनिक संसाधनों छे, एने संस्कृत लगू कथा कारे, पोतानी रीते लोकभोग्य बनावा माटे, और तरत एनो अर्थनों बोध थाए, एना माटे पन आएक नवा ए शब्दोना, अंग्र संस्कृत रुपांतरो, संस्कृत अर्थ एमने नवा आपवा नो पन प्रारंभ कर्यों, आपछी हवे, आपने आधुनिक संस्कृत लगू कथानी सम्रुद्यने विकास, एना परिशकार्मा, संस्कृत सामाइको नू बहुज महत्वनू प्रदान छे, एमाटे डौक्टर क कलानात सास्त्री ने जिटला अभिनंदन आपिये, एटला ओछा छे, एमने एक ग्रंथ लख्यों छे, आधुनिक काल का संस्कृत गद्य साहित्या, अने तेओ पोते पन सारा संस्कृत सर्जक छे, तेमने आनो अभ्यासकरी ने आ मुद्दा पर आव्या, के संस्कृत चंद संस्कृत रतनाकर, सहरुदया, उद्यान पत्रिका, परिशत पत्रिका, मदूर्वानी, सुर्योदय, अमर भार्ति, शार्दा, मंजुषा, सूप्रभातम, आ बदा महत्वना सामाई को विश्मी सदी ना पुरुवार्द मा संस्कृत वार्तावनु विप्पूल संख्या मा एमने प्रकाशन आ बदी पत्रिकावे कर्यू, एज रिते विश्मी सदी ना उत्रार्द मा जोए, तो संस्कृत प्रतिभा, भारती, संस्कृत भवितव्यम, जोतिश्मदी, अमरुत लता, संवीत, आ सामाई को विपन, लगुक थाना प्रवाहने मूर्त स्वरुप आपव खूब महत्वनों भाग भजवयों छे, हवे आ पत्रिकाव मा जे लेखो आवे, जे लगुक थाओ आवे छे, ए आप जानों छो कि कोई एक प्रदेश्नी नथी आओती, तो भारत मा ए आखो व्याप वद्यों छे, दक्षिन ना कथा सर्जको बंगाल ना सामाई काव मा अन्ने ए रिते तमे जुओ तो संस्कृत सामाई को नू लगुक थाना विकास मा बहु महत्वनू प्रदान रहूं, हवे विश्मी सदीना चोथा पांच मा दशक मा नी वाद करिये, तो एमा वस्तु वईविद्य अन्ने एनी शैली मा नवा प्रयोगों शरू थाया, नारी मित्रो आधोनिक संस्कृत लगुक थाये, खूब घाणी लांबी मजल कापी ना खी, अन्ने एनो जितलो सामाई को नो आभार मानिये तितलो ओछो छे, आ सामाई को बाद, अवे आपने नजर करिये, स्वतंत्र लगूस कथा संग्रहो पर, एपन संस्कृत लगूक थाना व भावेचेते जोई है, भारतिय समाज मुल्यो अने परंपराने जाडवीने संस्कृत वार्ता कारे, आ विश्मी सदी मां संस्कृत लगू कथाओं मां नवू कथा स्वरोप खेडियो अने सिद्ध करियों, ओग्णी सो पंचावन मां पंडित क्षमार आवनो कथा मुकता व विश्योनु बाउच भाव आई निरुपण जोवा माले जे, पंडित गनेश राम शर्मा, एमने संस्कृत कथा कुंजम संग्रमा, सामाजिक दूशनों, अने कू प्रथाओं पर तिक्षन कटाक्ष करती कथाओं आपी, आदर्श्वादी सुधरावादी द्रश्टी कोण पण एमने बताव्यों, द्वारका प्रसाद सास्त्री ए सिद्धेश्वरी वैभवम्मा आठ मौलिक कथाओं आपी, जयमा दहेज प्रथास्त्री चरित्र, आंतरग्नातिय लगन, अंध विश्वास, पाखंडी कर्मकांडी ब्रह्मनों, अवेद लगन संबंध, एवा वि संचय छे, अने तेनी अंदर परंपरागत अने प्रयोक्षिल द्रष्टी बिंदो थी, एमने विचार कर्यों, नलीनी शुकला, ना कथा सब्तकम्मा, नवी समस्याओ, नवो परिवेश, अरवाचीन युगनी बदलायली मांसिक्तानों निरूपन जे, अभिराज संचया, एमने बे कथा संगरों आपया, एक्षुगंधाने रांगडा, एक्षुगंधामा मानविय उर्मियों, आर्थिक समस्याओनों भोगवन्ती, यूती नी विवस्ता, आकस्मीक प्रणाय, वात्सल्य, पुत्र जन्वा माटे सामाजी काहर, आभा विशयों निरूप रांगडामा नव कथाओ आपी, एमा समसामाइक वातावरण नो प्रभाव, दलित वर्ग प्रत्येनी ग्रुणा, पशुप्रेम, रूप जिवियों नी समस्या, स्त्री संतान नी उपेक्षा, तांत्रिक उप्चार नो प्रभाव, आभा विशयों इपन खुब नोखी भा पाड़नारा, एमने राच्या, केशव चंद्रदास्त ना विदिशा ने उर्मी चूडा कथा संग्रवुपन नोध पात्रा छे, एमा एमने मोटे भागे नारी समस्याओनू निरूपन कर्यू, इच्छा राम द्युए दी, जे प्रणाव ना तखल लुस्थी ओडखाई एमने एकादसी कथा संग्र आपयो, एक खुब सूचकर रहो, अग्यारस्नू व्रत एक दलित गरीब श्रम जीवी नारी ना जीवनमा क्यों वडांक लावे, एनी एमने इहां रजुआत करी चे, आउपरांत राजकारण, नियाय तंत्र, दहेज, हडताल, शिक्षन मा प्र रविंद्र कुमार पंडा, एमने चिन्नत छाया, अने जैदेव जानिये स्निहावतार, ए वार्ता संग्रों आपया, जे खुब उल्लेक निये जे, गुजरात मा रविंद्र कुमार पंडा मुड ओरिस्साना होवा छता, एमने गुजरात ने पोतानी कर्म भुमी बनावी अने गुजरात ना संस्कृत सर्जक, शिरोमनी, गणाय, एवाहर्षदेव महधव, एमनी वास्तवने कल्पनानों अध्भुत समन्वाई साधती श्मृती कथाओ पंडा सरित संस्कृत वार्ता सामाईक मा समाई समाई प्रकाशित थती रही छे तो मित्रो, जेमना कथा संग्रो प्रकाशित थया, एणी वात आपने कई, पंड जे ना कथा संग्रो प्रकाशित नदी थया, कोईकना अन्य संपादित कथा संचयो माँ जेमनी लगहु कथा उ स्थान पामी होई तो अनेक संस्कृत लगू कथा सर्जको एवा छे जैनि विस्तुरुत माहीती आप सुष्री रूची कुल्सरेश्ट ना पुस्तक मां जोई शक्षो हवे तमारा अभ्यास्क्रम माजे सुचित आधुनिक संस्कृत लगू कथा हो छे एक कौनी छे औने अनिसु विशेशता हो छे एनो परीचे आपड़े लईए डॉक्टर नीना भावनगरी औने प्राध्यापक नैना नायक द्वारा संपादित संस्कृत लगू कथा संच्च मित्रो आप ए जोई शक्षो ए पुस्तक हुँ आपने बतावी रहो छे के आ पुस्तक माँ संस्कृत लगू कथा संच्चे के जेना बे संपादिकाओ छे श्री नीना भावनगरी औने प्राध्यापक नैना बेन नायक आप बन्ने मित्रो ए खुब उत्तम काम अईया करेऊ छे अने कदाच आधुनिक संस्कृत लगू कथा ओने संस्कृत ना गुजरात ना वाचको सुधी पहुचाडवानों जे आ एक अभुत पुर्व काम छे ते प्रसंसनिया छे सराहनिया छे आ कथा संचे मां कुल बार ज पुजराती अनुवाद आप बन्ने प्राध्यापिका एक करेला छे अने आगर सम्रुद्ध एवी नोध पन आपेली छे तो हवे आपने ए तरफ विचार करिये कि आप बार कथा लगू कथाकार कौन छे अने आमनी कई-कई कथा आओ तमारे अभ्यास मां बनवानी छे आप स्क्रीन पर जोई शको छो के जैमंत मिश्रनी कह सुखी करानाच शास्तरी नी अस्पुरुष्यत आया रहस्यम वीना पाणी पाटनी नुई संखनाद हा राजेंद्र मिश्रनी भग्नपंजर हा प्रभुना द्युएदी नी सुकन्या जैदेव जानी रचित सनिहावत इच्छाराम द्युएदी प्रणवनी एकादशी पस्चाताप अने अद्वैत वीमर्ष एम त्रोन लगु कथाओ छे हर्षदियु माधवरचित भगवांदास बनवाली मिश्वालकृत पुत्रेशना रविंद्र कुमार पंडानी चिन्नत छाया राधावललब त्रिपाठी जीनी स्मीत रेखा अने श्वेता प्रजापती नी तवात्र किम आ चौद लगु कथाओनो समावेश आ संग्रमा छ आ क्रम जे आपवामा आवयो छे एक क्रम विशेय आपड़े एक स्पष्ठता करवी जरूरी ए छे के एक क्रमीक विकास रिखाना मापड़ंड तरीके आ क्रमीक लोह पता उस्द पामीं छे संस्कृत लगु कथाह सिद्ध करे ला जे परीमा आणों छे अने आया मों छे एने इया ध्यान मां लेवा मां आवया छे हवे आपने करमानुसार ए कथा होने संक्षेप मां एनी विशेशता हो जोई है आचारे जैमंत मिश्रनी कथा छे कह सुखी कौन सुखी ए शिर्षक आपने जन्जोडी दे छे एमा जुदी जुदी आर्थिक अवस्थामा जीवन व्यतित करता त्रोण मानसोनी सुख विशयक संकल्पना अलगू घटना द्वाराई अभिव्यक्त थाई छे ए घटना एवी छे के उनालाना बडबडता बपोरे राजमार्ग नी नजिकना घटादार व्रुक्षनी छायामा भर निद्रामा सुतेला श्रम जीवी नी सुख नी कल्पना बिजू चीतर छे कार्मा पाणी खुटता कोईक मजूर पाणी लाई वी आपे एनी रहाजोता एक कार्मालिक नी सुख विशयनी संकल्पना अने स्कूटर चालक उच्च मध्यम वर्गियनी सुख विशयनी संकल्पना आ त्रोणे ना वर्तन अने विचारधारा द्वारा आ लगू कथा मा जुदा जुदा तेमनी सम्वेद नाओ तेमनी मुझवणों ए व्यक्त था एली जोवा मडे छे कलानात सास्त्री नी अस्पुरुषय ताया रहस्यम एनो सुन्दर अनुवाद आप्यों छे आभर छेटनू रहस्यम आ लगू कथा मा सिर्षकत सुचवे छे के अस्पुरुषय तेमना दुशन नी अही वाद थायली होवी जोई समाजना दलीत सोशीत पछात गणाता वर्ग प्रत्यनी सवर्णों नी सूग ये आ लगू कथा नो विशाय छे सर्जके विदीनी वक्रता एवी दर्षावी छे के कथा नायके जेनो अस्पुरुषय गणीने भूतकाण मा जेने तर्छोड योतो औने अध्यापन करावानो इनकार करयो तो एज दलीत वर्णानो युवक नायकनी रुग्ण विवश तर्छोड आयली अवस्थामा एना घाने समभाव थी तपासी एनीची कित्सा करे जे कथा नायकने अई नवो मुल्य बोध सापड़े छे के पोते सवर्ण होवा छता सवर्णो माटे स्वजनो माटे अस्पुरुषय अने घुरुणा उपेक्षानु पात्र बन्यो त्यारे समाज मा अस्पुरुषय गणातो एवो डॉक्टर बनेलो दलीत वर्ण अत्यंत सहा कानु भूती धी एनी चिकित्सा अने सारवार करे छे वित्रों आ विशे आपने एक चर्चा करी लेए के मोटे भागे संस्कुरुत मां एवी मान्यता छे के संस्कुरुत मां तो मात्र राजा राणी नी कथा ओज छे पां आ लगू कथा ओ तमे वाण